हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। एंड आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अपने यूट्यूब चैनल के वीडियो को आप फ्री में Promote खुद से कैसे कर सकते हैं। तो आप भी अगर अपने वीडियो को Promote करना चाहते हैं, अपने वीडियो पर views लाना चाहते हैं, वॉच टाइम एंड सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आज आपके लिए बेस्ट होने वाली है। तो क्या है वो तरीका, कैसे अपने वीडियो को फ्री में promotion करेंगे, जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो YouTube video को Promote करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको Y T studio application open कर लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपना वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। तो जैसे ही हमारा Y T studio application open हो जाता है, सिंपली यहाँ पर हमें एनालिटिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाएंगे। तो नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको रियल टाइम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है एंड यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कि किस वीडियो पर आपका रियल टाइम views आ रहा है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे इन वीडियो पर रियल टाइम views आ रहा है, जो कि अभी तत्काल में इन वीडियो हमारा चल रहा है। इसके बाद आप जिस भी वीडियो को promotion करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जिस भी वीडियो का views बढ़े, वॉच टाइम बढ़े, तो उस वीडियो का लिंक को कॉपी करना है। तो इसके लिए हम चल जाएंगे यूट्यूब एप्लीकेशन में। तो हम यहाँ पर अपना यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर लिए हैं एंड नीचे प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं, यहाँ पर अपने चैनल के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपका सारा वीडियोज़ आ जाएगा। वीडियोज़ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और हम चाहते हैं कि इस वीडियो को promotion करें, इस वीडियो पर हम ना views बढ़ाना चाहते हैं। तो सिंपली इस वीडियो के थ्री डॉट पर क्लिक करना है एंड शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कॉपी लिंक का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से हम पूरा बैक हो जाते हैं। पूरा बैक होने के बाद वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को फिर से ओपन करना है। तो यहाँ से हम वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लिए हैं एंड ओपन करने के बाद यहाँ कंटेंट वाले ऑप्शन से आप अपने उस वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना जिस वीडियो पे आपका रियल टाइम views आ रहा है। तो मैं यहाँ से अपना उस वीडियो को निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं अपने इस वीडियो को यहाँ पर ओपन कर लिया हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर पेंसिल का आइकन देखने को मिल जाएगा, सिंपली इस पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक कर देंगे। पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन देखने को ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे इस पर हम क्लिक करते हैं, यहाँ पर हमारा पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ जाता है। एंड इसके बाद अगर आपको जिस भी वीडियो का आपको यहाँ पर views बढ़ाना चाहते हैं, वॉच टाइम बढ़ाना चाहते हैं, जिस वीडियो को आप viral करना चाहते हैं, तो सिंपली उस वीडियो को यहाँ पर तो सिंपली यहाँ पर आपको उस वीडियो को पेस्ट करना है। इससे पहले उस वीडियो का टाइटल क्या है जिसको आप viral करना चाहते हैं, तो उस टाइटल को यहाँ पर लिखेंगे एंड उसके नीचे अपने उसी वीडियो का लिंक को यहाँ पर पेस्ट करके और यहाँ पर यहाँ से बैक वापस आ जाएंगे सिंपली एंड यहाँ पर सेव वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो ये हुआ अपने वीडियो को viral करने का या views लाने का पहला तरीका। एंड दूसरा तरीका देखने से पहले अगर आपने इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलते हैं, सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च बार में सिंपली यूट्यूब डॉट कॉम लिखकर सर्च कर देना है। इसके बाद यहाँ पर अपने प्रोफाइल लोगो पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारा प्रोफाइल लोगो यहाँ पर देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से व्यू your channel simply इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर कस्टमाइज चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आपको क्रोम ब्राउज़र को यहाँ पर सेलेक्ट करना है एंड जैसे सेलेक्ट करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर कंटेंट का ऑप्शन दिख जाता है। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका पूरा वीडियोज़ यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एंड जिस भी वीडियो पे आपका ज़्यादा views आया है उस वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट करना है। जैसे कि इस वीडियो पर हमारा ज़्यादा views है तो हम यहाँ पर पहले वीडियो को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे इसको सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर नीचे आपको एंड स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिंपली यहाँ पर पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपके उस वीडियो का यहाँ पर एंड स्क्रीन लगाना है जिस पर आपका आपका views कम आ रहा है, जिस वीडियो पर views नहीं आ रहा है और वो video viral नहीं हुआ है, तो एंड स्क्रीन में उसी वीडियो को यहाँ पर लगाना है। तो कैसे लगाएंगे, यहाँ पर एलिमेंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे। एंड जैसे इस पर क्लिक करते हैं वीडियो वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो इस तरह का यहाँ पर आपको चेंज करने का ऑप्शन दे देता है। तो जैसे कि हम वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं एंड क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर चूज स्पेसिफिक वीडियो, इस पर क्लिक करेंगे एंड जैसे इस पर इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका सभी वीडियो आ जाएंगे। तो जिस भी वीडियो का आप views बढ़ाना चाहते हैं, जिस वीडियो को viral करना चाहते हैं उस वीडियो को सिंपली यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे मैं इस इस वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ, इस वीडियो को सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर मेरा यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है। एंड यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक कर देंगे। बस इतना ही करना है, आपका वीडियो बड़ी आसानी से viral हो जाएगा, आपके वीडियो पर views आना स्टार्ट हो जाएगा।
इस तरह से आप अपने वीडियो पर views बढ़ा सकते हैं एंड views के साथ साथ वॉच टाइम भी यहाँ से बढ़ेगा एंड views बढ़ेगा तो सब्सक्राइबर ऑलरेडी यहाँ से इंक्रीज़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसे ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks for watching.